श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। मेरे गुरुजी कहते हैं, होलिका की अग्नि में आप सभी को ज़रूर से एक चीज़ डाल देना चाहिए ताकि रोग, संकट, पीड़ा, कष्ट इत्यादि का पूर्ण रूप से शमन हो और खुशियों से भंडार भरे। रंगों का उत्सव है होली और अपने आप में अद्भुत है, विशेष है, जो कि जीवन में सब सुख प्रदान करने के लिए सहायक है। इन दिनों नकारात्मक ऊर्जाओं का पूर्ण रूप से कहीं ना कहीं ब्रह्मांड में वर्चस्व होता है, परंतु होलिका की अग्नि में यह सभी चीज़ें स्वाहा होकर सकारात्मकता और अपने आप में खुशियों के दिन आने आरंभ हो जाते हैं। 2024 में फाल्गुन पूर्णिमा, जो कि सबसे बड़ी पूर्णिमा के स्वरूप में मानी जाती है, आप सभी को आवश्यक रूप से 24 मार्च को व्रत करना है। फाल्गुन पूर्णिमा नौ बजकर जो है चौबीस तारीख को चौवन मिनट से शुरू हो जाएगी। वहीं इस तिथि का समापन अगले दिन 25 मार्च को दोपहर में बारह बजकर उनतीस मिनट के आसपास होगा। तो आप सभी को फाल्गुन पूर्णिमा का व्रत 24 तारीख को करना है, ठीक है। 24 तारीख को ही होलिका का भी दहन किया जाएगा और व्रत भी आप सभी इसी दिन करें। कई तरह के दुर्लभ संयोग हो रहे हैं जो कि अपने आप में अद्भुत है। 25 मार्च के दिन रंगों का त्यौहार होली मनाई जाएगी। आप सभी को अपने जीवन में दुर्भाग्य को दूर करने के लिए इस दिन सरल से उपाय करने चाहिए, ऐसी मान्यता है। नरसिंह भगवान सुंदर स्वरूप जो है, विकराल स्वरूप जो कि बुराई का नाश करने के लिए आज के दिन ही श्री हरि विष्णु ने अपने भक्त प्रहलाद की रक्षा के लिए धारण किया था और यह नकारात्मक ऊर्जा पर सकारात्मक ऊर्जा के विजय का प्रतीक है और बुराई पर अच्छाई के प्रतीक के स्वरूप में भी जाना जाता है। कुल मिलाकर अपने आप में हरि भजन का यह सुंदर दिन होता है। कमेंट्स में आप सभी भी नमः शिवाय ओम या ओम नमो भगवते वासुदेवाय या ओम श्री विष्णवे नमः जरूर से लिखिएगा। प्रहलाद जी की असल भक्ति इन दिनों जो होलाष्टक होली के आठ दिन होते हैं ना, उनके पिता ने उनको इतना कष्ट दिया था कि पूरा ब्रह्मांड जो है उनके कष्टों से गुंजायमान हो उठा था। इतने जो है उसे दुख तकलीफ दी थी कि आप श्री हरि विष्णु की भक्ति छोड़कर जो है पूर्ण रूप से मेरे कहे अनुसार चले, परंतु मेरे भक्त प्रहलाद की जो है प्रभु भक्ति अपने आप में अद्भुत थी। श्री नारायण का जाप करते हुए उन्होंने इतने कष्ट सहे कि वह जो है होलिका की अग्नि में जो उनकी बुआ ने उन्हें बैठा लिया था गोद में, होलिका को ऐसा वरदान प्राप्त था कि वह जो है अग्नि में भस्म नहीं हो सकती, पर परंतु हरि नारायण के जाप का प्रताप इतना अद्भुत था कि होलिका पूर्ण रूप से उसमें दहन हो गई और मेरे भक्त प्रहलाद को कुछ नहीं हुआ। नरसिंह भगवान ने सुंदर अवतार लिया और चारों तरफ जो है प्रभु स्मरण हुआ और सुंदर रंगों की होली खेली गई। 2024 में आप सभी आवश्यक रूप से 24 मार्च के दिन व्रत करें और 25 मार्च के दिन रंगों का उत्सव होली मनाएं। परंतु इस दिन कई तरह के टोटके, टोने इत्यादि भी किए जाते हैं। घर का जो है नकारात्मक ऊर्जा का नाश करने के लिए, सौभाग्य में वृद्धि करने के लिए सकारात्मक ऊर्जाओं के पूर्ण रूप से महिला पुरुष व्रत करते हैं। और होली का जो पूजन होता है वह जो है भक्त प्रहलाद के सुंदर स्वरूप के स्वरूप में होलिका का पूजन किया जाता है। उस अग्नि को पवित्र माना जाता है, अपने आप में विशेष माना जाता है। इस दिन आवश्यक रूप से होलिका की जो जहाँ पर आपने देखा होगा एक होलिका का स्वरूप बनाया जाता है, जिसमें सूखी पत्तियाँ और जो है बच्चे बनाते हैं, घर के बड़े बुजुर्ग जो है उसे जो है अग्नि प्रदान करते हैं। होलिका दहन का सुंदर स्वरूप बनाया जाता है और उसकी जो है रोली, चंदन, मोली, रंग इत्यादि उसे समर्पित किया जाता है। सभी महिला पुरुष आवश्यक रूप से प्रभु स्मरण कर कर उसमें अग्नि इत्यादि के सुंदर स्वरूप में गेहूँ की बाली, जो नए जो मौसमी जो चीज़ें होती हैं, गेहूँ की बाली इत्यादि या जो चने इत्यादि होते हैं, वह जो है आवश्यक रूप से श्री नारायण का सुंदर स्वरूप स्मरण करते हुए समर्पित करते हैं। गुजिया और जो पकवान इत्यादि इस दिन बनाए जाते हैं, वह आवश्यक रूप से इस अग्निकुंड में डाले जाते हैं, होलिका माता को समर्पित किए जाते हैं और इससे कष्टों का निवारण होता ही है। परंतु इस दिन आवश्यक रूप से कुछ वस्तु जो है आप सभी को आवश्यक रूप से होलिका की अग्नि में डालनी चाहिए, ताकि रोग संकट पीड़ा का नाश हो, दुख दरिद्रता का जो है अंत हो और खुशियों के भंडार भरे रहें। आप सभी को आवश्यक रूप से इस दिन विशेष तौर पर होलिका माता का पूजन करना चाहिए। कलावा इत्यादि समर्पित कर कर परिक्रमा लगाकर दीप प्रज्वलित कर कर दुर्भाग्य को दूर करना चाहिए। कहा जाता है होलिका के यह दिन जो है, होलाष्टक के यह दिन नकारात्मक ऊर्जा से भरे हुए होते हैं, जिस कारण से मन उदास रहता है, मन चिंतित रहता है। और ऐसे में जो यह होलिका की अग्नि होती है, इसमें कई तत्व ऐसे डाले जाते हैं, कई चीज़ें ऐसी डाली जाती हैं जो कि इस मौसम में, बदलते हुए मौसम में नकारात्मक और कीटाणु जीवाणुओं का भी नाश करते हैं। तो आप सभी को क्या करना है कि अपने घर में पूर्ण रूप से जब होलिका का दहन हो, आप होलिका की राख भी जरूर से घर पर इस दिन लेकर आएं, जो कि दुर्भाग्य को दूर करने के लिए हो। आप सभी को क्या करना है, अपने हाथ की हथेली में लौंग का एक जोड़ा लेना है और कपूर लेना है और साथ के साथ इलायची आप सभी को लेनी है, ठीक है। इलायची, लौंग का जोड़ा, कपूर और थोड़ा सा काले तिल आप अपने मुट्ठी में ले लीजिए, थोड़ा ज़्यादा स्वरूप में काला तिल ले लीजिएगा। हालांकि आप कपूर, लौंग और इलायची जो मैंने बताया उन्हें कम स्वरूप में भी ले सकते हैं, ज़्यादा स्वरूप में भी ले सकते हैं। अपने हाथ की हथेली में इन्हें लेना है और पूर्ण रूप से घर में आप सभी को इन्हें लेकर ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम श्री विष्णवे नमः, नरसिंह भगवान का आपको ध्यान करना है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम महामंत्र का स्मरण करते हुए घर में घूम जाने के बाद मेरे घर से हे नरसिंह भगवान रोग शोक संकट पीड़ा का नाश हो, खुशियों का आगमन हो, ऐसी प्रार्थना करते हुए आप सभी को इसे ले जाकर जो होलिका की अग्नि होती है ना, उसमें नरसिंह भगवान का स्मरण करते हुए समर्पित कर देना है। आपके परिवार में जो भी कष्ट चल रहे होंगे, जो भी पीड़ा चल रही होगी, उसका निश्चित ही निदान होगा और खुशियों का आगमन आपके घर परिवार में होना ही है। करके देखिएगा, लाभ आपको मिलना ही है। इतनी सुंदर महिमा कही गई है, जो कपूर से उत्पन्न धुआँ होता है, जो लौंग होता है, जो इलायची होती है, यह जो है, जो तिल होते हैं, काले तिल, वह अग्नि में डाले जाते हैं ना, उससे उठने वाला जो धुआँ होता है ना, पूरे ब्रह्मांड में सकारात्मकता के स्वरूप में होता है। इससे अग्निकुंड के सुंदर स्वरूप के रूप में भी देखा जाता है और यही चीज़ें जो है अग्निकुंड के सुंदर स्वरूप में भी जानी जाती है। तो इन सभी चीज़ों को आप सभी को जो है माता होलिका का जो है जो जहाँ पर दहन होगा वहाँ पर नरसिंह भगवान का स्मरण कर कर जरूर से डालना है। आप अन्य विधान से पूजा करें, जिस नियम से पूजा करते हैं वह करें, परंतु साथ के साथ इस कार्य को भी आपको करना ही चाहिए। जो भक्त करते हैं वह जानते हैं कि इसके अद्भुत लाभ हैं और परम सुख है। किसी ने कुछ किया कराया है, बुद्धि बंधन है, साथ ही कोई कोख बंधन है, परिवार में हाई टोक लगती है, तो इससे पूर्ण रूप से वह सभी चीज़ें खत्म हो जाती हैं और सौभाग्य में भी निश्चित ही वृद्धि होती है। कर कर देखिएगा, लाभ आपको मिलना ही है। साथ के साथ आप सभी को आवश्यक रूप से इस दिन कुछ पत्तियां तुलसी की, जैसे पांच पत्तियां हो गई, ग्यारह इक्कीस पत्ती हो गई, इतनी व्यवस्था नहीं हो पाती है तो मात्र एक पत्ती भी आप सभी को इस जो है होलिका की अग्नि में जरूर से डालनी चाहिए। पावन पवित्र पूर्णिमा का दिन है, महादेव के शिवलिंग पर एक चावल, एक बेलपत्र, थोड़ा सा कच्चा दूध आपको जरूर से समर्पित करना चाहिए। काला तिल समर्पित करें, चंद्र देवता का पूजन करें और सुंदर प्रभु स्मरण करते हुए माता लक्ष्मी की आराधना करें। साथ ही इस दिन आप सभी जानते होंगे जो जो चंद्र ग्रहण हो रहा है वह भी राशियों पर बहुत बुरा प्रभाव पड़ेगा, ब्रह्मांड पर इसका एक अपना बुरा प्रभाव पड़ेगा। तो इन दोषों को मिटाने के लिए इस कार्य को जरूर से कीजिएगा। वीडियो उचित उपयोगी रहती हैं तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स में प्रभु स्मरण जरूर से कीजिएगा। हर हर महादेव, जय शिव शंभू।